My unexpected wife episode 11 की स्टार्टिंग में हमें किसी रूम को दिखाया जाता है, तभी डॉक्टर क्वीन उठ जाती हैं और सोचती हैं कि मैं कहाँ पर हूँ। तभी डॉक्टर क्वीन अपने बगल में देखती हैं, वहाँ पर यंग मास्टर सो रहे होते हैं। डॉक्टर क्वीन सोचती हैं, ऐसा नहीं हो सकता है। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन वहाँ से चुपचाप जाने लगती हैं, तभी यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन का ब्लैंकेट पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि मेरी पूरी बॉडी में दर्द हो रहा है। फिर उसके बाद यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन के ऊपर आ जाते हैं। डॉक्टर क्वीन ये देखकर काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती हैं। यंग मास्टर कहते हैं, तुम कल रात मेरे साथ बहुत ज़्यादा रफ हो गई थी और जैसे ही सुबह हो गई तुम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग रही हो। फिर उसके बाद यंग मास्टर के बॉडी पे दांत के कटे हुए का निशान दिखाया जाता है। फिर उसके बाद यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन के और भी पास आ जाते हैं। डॉक्टर क्वीन कहती हैं, मुझे जाने दो। फिर उसके बाद यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन से कहते हैं, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तुम्हें जूनियर भी पसंद करता है और तुमको यहाँ पर कोई भी परेशानी नहीं होगी और तुम्हारे पास इतना पैसा होगा कि तुम खर्च भी नहीं कर पाओगी। सभी लड़कियां मुझसे शादी करने का सपना देखती हैं, फिर भी तुम मुझे अवॉइड कर रही हो, जिसे तुम जानबूझकर अलग दिखाने की कोशिश कर रही हो। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन यंग मास्टर को अपने ऊपर से हटाकर वहां से चली जाती हैं। उसके बाद डॉक्टर क्वीन अपने कपड़े पहनने लगती हैं और वहां से जाने लगती हैं। अभी वहां पर यंग मास्टर मिल जाते हैं। यंग मास्टर कहते हैं, मैंने अभी जो भी कुछ कहा उसके लिए मैं सॉरी कहता हूँ, लेकिन जब मैंने तुमसे कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ तो मैं सीरियस था। डॉक्टर क्वीन बिना कुछ कहे वहाँ से जाने लगती हैं। तभी यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन का हाथ पकड़ लेते हैं। डॉक्टर क्वीन अपना हाथ छुड़ाने लगती हैं। तभी यंग मास्टर कहते हैं, क्या मुझसे शादी करना इतना मुश्किल है? डॉक्टर क्वीन कहती हैं, मैं किसी ऐसे पर्सन से शादी नहीं करूंगी जो मुझ पर डर्टी ट्रिक्स इस्तेमाल करता हो। मैं रिच नहीं हूँ, लेकिन मेरे पास पैसे की भी कोई कमी नहीं है। सिर्फ तुम्हारी इस चीप हरकत की वजह से मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी। तभी वहाँ पर जूनियर भी आ जाता है। डॉक्टर क्वीन अपना हाथ छुड़ाकर वहाँ से चली जाती हैं और जूनियर को इग्नोर कर देती हैं। फिर उसके बाद जूनियर गुस्से से यंग मास्टर की तरफ देखने लगता है। फिर उसके बाद सीन शिफ्ट होता है। डॉक्टर क्वीन रास्ते में जा रही होती है और उन्हें ठंड भी लग रही होती है। अभी वहाँ पर यंग मास्टर भी आ जाते हैं। डॉक्टर क्वीन यंग मास्टर को देख के पीछे होने लगती हैं। फिर उसके बाद यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन को अपनी जैकेट पहनाने लगते हैं और कहते हैं, हंगामा करना बंद करो। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन कहती हैं, मुझे घर जाने दो, मुझे घर जाना है। यंग मास्टर कहते हैं, तुम अकेले घर जाने की हालत में नहीं हो। डॉक्टर क्वीन रोते हुए कहती हैं, तुम्हें क्या लगता है मैं कौन हूँ कियोयान? क्या आपको लगता है कि सिर्फ अपने और अपने बेटे के चक्कर में आप मेरी लाइफ और करियर को खराब करने के हकदार हो? तुमने इसलिए मेरे को बेहोश किया था कि तुम बस मेरे करीब आ सको। क्या तुम्हें मेरी फीलिंग की कदर है? मुझे आपसे या आपकी फैमिली से कोई लेना देना नहीं है, तो मुझसे दूर रहो। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन अपना हाथ छुड़ाने लगती हैं। तभी यंग मास्टर डॉक्टर क्वीन को अपने गले से लगा लेते हैं और कहते हैं, तुमसे किसने कहा कि ये सिर्फ मेरी एक ख्वाहिश है? क्या तुम मुझे ऐसा समझती हो जो हर उस लड़की के साथ सोता है जो मैं देखता हूँ? क्या तुमने आज तक मुझे किसी और लड़की के साथ देखा है? तुमने ये देखा कि मैंने जब तुम्हें अपनी नॉनसेंस कहा था। फिर उसके बाद मैं किसी लड़की के साथ था। तुम वो पहली लड़की हो जिसके साथ मैंने ऐसा ट्रीट किया है। क्या तुम उस पर विश्वास नहीं करती हो? चलो इस टॉपिक पे बात करते हैं। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन कहती है, मैं बस अकेला रहना चाहती हूँ, क्या तुम मुझे अभी के लिए अपनी कार दे दोगे? फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन वहाँ से ड्राइव करके चली जाती है। यंग मास्टर कुछ सोचने लगते हैं। सीन शिफ्ट होता है और हमें एक फार्मेसी की दुकान को दिखाया जाता है। डॉक्टर क्वीन दवाई खा रही होती है। दवाई खाते टाइम डॉक्टर क्वीन को खांसी आने लगती है। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स के बॉक्स को वहाँ पर रखे हुए डस्टबिन में डाल देती हैं। फिर उसके बाद हमें नेक्स्ट दिन का सीन दिखाया जाता है। डॉक्टर क्वीन हॉस्पिटल में होती हैं। डॉक्टर क्वीन अपने ऑफिस में जाती हैं और साओ डॉक्टर क्वीन को देखकर कुछ छुपाने लगती है। डॉक्टर क्वीन कहती है, साओ एक कप कॉफी बना दो। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन साओ को देखने लगती है और कहती हैं, क्या तुम मुझसे कुछ छिपा रही हो? तभी साओ मना कर देती है। तो तुम ऐसा एक्ट क्यों कर रही हो जैसे कि तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो? साओ कहती है डॉक्टर क्वीन। उसके बाद वो फोन दे देती है और वहाँ से चली जाती है। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन फोन को चेक करती है और मैसेज देख कर हैरान हो जाती है। मैसेज में लिखा होता है क्यूआन की गर्लफ्रेंड को आज मॉर्निंग में दवाई लेते हुए देखा गया है। मेरे डिलीट करने से ये फोटो देख लो। डॉक्टर क्वीन ये देख के हैरान हो जाती है। तभी साओ कॉफी लेकर आ जाती है और कहती है, मुझे विश्वास नहीं है कि आप इस तरह की पर्सन हो। डेफिनेटली प्रेसिडेंट के साथ आपके उस तरह के रिलेशनशिप नहीं है, वे बस आपको समझने से चूक गए। तभी डॉक्टर क्वीन देखती है कि डायरेक्टर की तरफ से कुछ मैसेज आया होता है और लिखा होता है कि मेरे ऑफिस में इमीडिएटली आओ। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन डायरेक्टर के ऑफिस में चली जाती है और कहती है, क्या डायरेक्टर आप कुछ मुझसे पूछना चाहते हैं? फिर उसके बाद डायरेक्टर कहता है, पहले आप बैठ जाइए। फिर उसके बाद डायरेक्टर कहता है, मुझे आपके प्राइवेट मामले में टांग नहीं लगाना चाहिए, लेकिन मैं यहाँ तुम्हें लेके आया था इसलिए मैं अनदेखा नहीं कर सकता हूँ। मैंने तुम्हारे आउटस्टैंडिंग रिजल्ट को देखकर प्रमोशन के लिए हायर अथॉरिटी को रिकमेंडेशन भेजा था, लेकिन अब उनके साथ आपके अफेयर की भी खबरें हॉस्पिटल के हायर अथॉरिटी के पास पहुंच गई और हमारे हॉस्पिटल की रिपुटेशन भी खराब हो रही है लोगों की बेकार ओपिनियन की वजह से। क्या आपको लगता है कि ये एक्सेप्टेबल है? डॉक्टर किन कहती है, मुझे माफ कर दीजिए डॉक्टर हांग। फिर दोबारा डॉक्टर हांग कहते हैं, तुम मुझसे सॉरी मत कहो, मैंने तुम्हारी तारीफ इसलिए की क्योंकि तुम हार्ड वर्किंग हो, लेकिन मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि तुम मुझे इस तरह से शर्मिंदा करोगी। डॉक्टर क्वीन कहती है कि मुझे पता है कि आपने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, मैंने रियली में आपको शर्मिंदा किया है, इसके लिए सॉरी। डॉक्टर हांग कहते हैं, मैंने लास्ट नाइट साओ से पूछा और साओ ने मुझे बताया कि युवान ने पूरी पब्लिक के सामने अनाउंस किया कि तुम उसकी फियोन्सेंस हो। अगर तुम इसे कंफर्म कर देती हो तो तुम्हारे ऑनलाइन पोस्ट को इग्नोर कर दिया जाएगा। इस न्यूज को और फैलने से पहले तुम्हें उसके पास जाना चाहिए और डिस्कस करना चाहिए। इसे क्लियर करो और हाई अथॉरिटी को इस सिचुएशन के बारे में बताया जा सके। और एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। मिलता है इसके नेक्स्ट एपिसोड पे। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।